हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास। आज हम जानेंगे कि Play Store पर अपनी आईडी यानी कि अपना अकाउंट कैसे बनाएं। यहाँ पे जब भी आप नया फ़ोन लेते हो या फ़ोन को रीसेट करते हो तो आपको उसमें अपनी आईडी बनानी पड़ती है, तभी आप उसमें से कोई ऐप डाउनलोड कर सकते हो और उसको इस्तेमाल कर सकते हो। तो आप इसे पहली बार ओपन करोगे तो साइन इन करने को कहेगा, तो इस पर टच करें। टच करने के बाद थोड़ा सा वेट करना है, आपके फ़ोन में नेट चालू होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पे आपके पास एक नया पेज आ जाएगा कुछ इस तरीके का। यहाँ पे आपको मिलेगा क्रिएट अकाउंट या नीचे की तरफ, इस पर टच करिए। फॉर my self पे टच करिए सबसे ऊपर वाले पे। फर्स्ट नेम और सर नेम डाल देना है, जैसे कि मेरा नाम है सूरज कुमार, तो मैं यहाँ डाल दूंगा Suraj, S U R A J, यहाँ डाल दूंगा मैं Kumar, K U M A R। ऐसे ही आधा नाम आपको ऊपर डालना है, आधा नाम नीचे। नेक्स्ट पे टच करिए, थोड़ा सा वेट करिए। यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ और अपना जेंडर सिलेक्ट करिए कि आप मेल है फीमेल। तो सबसे पहले मैं डेट ऑफ बर्थ डाल देता हूँ तीस अक्टूबर उन्नीस सौ पंचानवे। जेंडर डाल देता हूँ मेल और नेक्स्ट पे टच करता हूँ। यहाँ पे कह रहा है क्रिएट अ जीमेल एड्रेस, तो यहाँ पे आपको सबसे पहले अपना नाम डालना है, जैसे कि मेरा नाम है सूरज कुमार, तो मैं डाल देता हूँ सूरज कुमार। इसके बाद डालना है आपको अपने मोबाइल के छः डिजिट, तो मेरा मोबाइल नंबर है nine eight seven zero five nine, तो मैं डाल देता हूँ nine eight seven zero five nine. तो ऐसे करके देखिए, अगर एक बार में एक्सेप्ट नहीं होता है तो इन नंबर्स को या इन वर्ड को चेंज करके देखिए। तो मैं नेक्स्ट पे टच करता हूँ। अब कह रहा है यहाँ पे पासवर्ड बनाइए, मैं पासवर्ड यहाँ पे डाल देता हूँ, आपको भी पासवर्ड बनाना पड़ेगा, डालना पड़ेगा। तो हमने यहाँ पे पासवर्ड बना लिया है, कम से कम आठ नंबर का पासवर्ड आपका होना चाहिए। नेक्स्ट पे टच करिए, ज़रा सा इंतज़ार करिए, नीचे की तरफ आइए, यहाँ पे आपको मिलेगा स्किप, स्किप पे टच करिए, आपकी जीमेल आईडी यहाँ पे दिखा देगा, आप इसे लिख सकते हैं। नेक्स्ट पे टच करिए, थोड़ा सा इंतज़ार करिए, नीचे की तरफ आके एग्री कर दीजिए और यहाँ पे आपकी सेटिंग्स कंप्लीट हो चुकी है और आपका जो अकाउंट है वो बन चुका है। तो मोर ऑप्शन पे जाके एक्सपेक्ट पे टच करिए। इस पर टच करने के बाद यहाँ पे आपका गूगल अकाउंट यानी कि प्ले स्टोर ओपन हो जाएगा और गूगल अकाउंट बन जाएगा, जीमेल आईडी बन जाएगी। तो ऐसे आप इसको इस्तेमाल करें। वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा।